नमस्कार, मैं हूं मयूरी श्रीवास्तव, आप देख रहे हैं prime TV. राजधानी दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में सर्दी का सितम जारी है। ठंड के साथ साथ धुंध और कोहरे ने भी लोगों को परेशान कर रखा है। दिल्ली एन सी आर समेत देश के पूरे मैदानी इलाकों में भीषण ठंड पड़ रही है। बच्चों के स्कूल भी बंद कर दिए गए हैं। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
कड़ाके की ठंड का अलर्ट, उत्तर भारत में सर्दी का सितम जारी, कोहरे का कोहराम, जनता त्राहिमाम। न्यू ईयर पर कुदरत का कोल्ड अटैक, शीतलहर के चलते बंद हुए स्कूल। राजधानी दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में सर्दी का सितम जारी है। नए साल दो हज़ार तेईस के दूसरे दिन सोमवार को भी मौसम का मिजाज तल्ख बना हुआ है। दिल्ली एन सी आर समेत देश के पूरे मैदानी इलाकों में भीषण ठंड पड़ रही है। जम्मू कश्मीर, हिमाचल, उत्तराखंड, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, बिहार समेत कई इलाकों में पिछले कई दिनों से हाड़ कपाने वाली ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के मुताबिक फिलहाल लोगों को इससे राहत के आसार नहीं हैं। शीतलहर को देखते हुए कई राज्यों में स्कूलों को बंद करने का फैसला लिया गया है। तो वहीं ठंड के साथ साथ धुंध और कोहरे ने भी लोगों को परेशान कर रखा है। धुंध और घने कोहरे के कारण कई जगहों पर सुबह विजिबिलिटी शून्य हो जाती है। इससे आम जनजीवन के साथ साथ यातायात भी प्रभावित हो रहा है। और तो और कोहरे की सबसे ज्यादा मार लंबी दूरी की ट्रेनों पर भी पड़ रही है। कोहरे के कारण ट्रेनें भी लेट हो रही हैं, तो इसे रद्द भी करना पड़ रहा है। इससे यात्रियों को दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। दरअसल इस बीच मौसम विभाग ने अगले कुछ दिनों तक गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, लद्दाख, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड के पहाड़ों पर बर्फबारी के साथ बारिश के जारी रहने की संभावना जताई है। हिमालयी इलाकों में पिछले कई दिनों से लगातार हो रहे हिमपात के कारण तापमान का पारा गिरकर शून्य से नीचे हो गया है। कई जगहों पर पानी जम चुका है, जिससे लोगों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है।
वहीं पहाड़ों से चल रही ठंडी हवाओं ने उत्तर भारत के मैदानी इलाकों में सर्दी और बढ़ा दी है। कई जगहों पर पिछले कुछ दिनों से शीतलहर जैसे हालात हैं। ठंड का आलम यह है कि लोग दिन में भी घर में कैद रहने को मजबूर हैं। जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड समेत कई राज्यों में तापमान पारा तेजी से लुढ़कता जा रहा है। इससे लोगों की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। निजी मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट वेदर के मुताबिक पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तराखंड, उत्तरी राजस्थान के अलग अलग हिस्सों में शीतलहर की स्थिति रहने के आसार हैं। पंजाब, हरियाणा, उत्तरी राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली के कुछ हिस्सों में घना कोहरा छा सकता है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इस बार लानीना की वजह से भयानक ठंड की स्थिति फरवरी तक चलेगी। माना जा रहा है कि इस दौरान लानीना का प्रभाव और मजबूत हो जाएगा। हालांकि भारत में ठंड की तीव्रता सिर्फ लानीना के प्रभाव पर ही निर्भर नहीं है, बल्कि पश्चिमी विक्षोभ जैसे कुछ अन्य कारण भी सर्दी के मौसम में अहम भूमिका निभाते हैं। खैर, सरकार लोगों को ठंड से बचाने के लिए राज्यों की सरकार जगह जगह अलाव जलवा रही है और रैन बसेरों का इंतजाम करवा रही है ताकि लोगों को ठंड से बचाया जा सके।
अभी के लिए इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए प्राइम टीवी के साथ।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।